नवसकार दोस्तों, आज हम बात करते हैं जो अंटेर की 95.05 की जो की 40SP के टेगरी का टेक्टर है तो बात करते हैं टेक्टर में क्या कुछ फंसन दिया हुआ, क्या बदला उस किया हुआ, कमपनी ने बाकिया आप लोग देख सकते हैं कितने सांदर तरीके जो एकमपनी ने इस टेक्टर को डिजाइन किया हुआ है किसान की जो छोटी-छोटी चीजे होती है उन चीजों को ध्यान रखते हुए जो एकमपनी ने इस टेक्टर को डिजाइन किया है और बात करते हैं टेक्टर के जो फरंट से तो फरंट में आपको बहुत ही सांदर जो एटेक्टर की लुक दिखाई देगी दो लाइटे दी हुई है ऐलोजन टाइप की जो बिल्कुल सामने जो स्टेट रोस नहीं करती है जैसे आप रात को काम करते हैं और एक बीच में कंपनी न अपना लोगो दिया हुई है दोनों लाइटों के लंबी जाली दी हुई है और इसके अंदर आपको बैटरी जो एब बोक्स जो दिखाई दे रहा है बैटरी इसके अंदर ही आपको मिल जाएगी और एक नमबर प्लेट के लिए दिया हुई है यहां से आपने बोनट को उपन कर सकते हैं चाप भी लोग सिस्टम दिया हुई है जैसे आपकी बैटी विचोरी ना उसके लिए कंपनी बहुत बढ़िया जो है दिया हुई है बाकी टेक्टर के एक्सल की बात करें तो इसके आपको आपको कोई जानकारी लेना चलाओ तो यहां एक नंबर पलेट शिती हुई है कंपनी इने जैसे manufacturing rate जो है engine serial number आदी जो आप देखना चाहते हो वो जानकारी कुछ टेक्टर के बारे में आपको या मिल जाएगी और जो दो diesel filter दिये हुए है टेक्टर के अंदर जो आपके diesel को filter करके engine तक पहुचाते हैं engine की बात करें तो इस टेक्टर के अंदर आपको 39cc का जो है इस टेक्टर के अंदर आपको engine मिल जाएगा अगर आप race कोलना चाहें तो यहाँ से आप अपनी race को गटा बटा भी सकते बाकी company fix करके देती है race को तो यह यहाँ से जो रेस का जो लोग system है और एक guard भी देती है company यह एक बहुत बड़ी अचीज़ें जैसे आप लूंब है मैं तक काम करते हो टेक्टर के अंदर तो जो हीट आती है engine की तो उसकी जो बाब है वो उससे के लिए company ने गाड़ दिए हुए काफी है वी जो फूट रह दिये हुए और platform की बात करें तो काफी खुला platform है जो दिखाई देगा काफी जो है steering अच्छा steering दिया है company ने बीच में लोगों दिया हुए मिट्र की बात करें तो digital जो है मिट्र इस टेक्टर के अंदर आपको मिल जाएगा जिसमें आप अपने rpm अगेरा फ्यूल और जो है temperature बगेरा अधी आप देख सकते हैं तो काफी बड़ी जो है company ने मिट्र डिजाइन के हुए और साइड में जो है एक बारा वोल्ट का चार्जिंग पाइंट दिया हुए जैसे आप काम करते हैं लंबे समय तक तो अपना मोगोईल यहां आप आरा आसानी से चार्ज लगा सकते हैं रेस जो दी जो अंडियर की वह आप लोग यहां लोग के लिए यह दिया हुए बरेक के लिए तो यहां जब ऑने टेक्टर के सकते हैं गयरों की ऐधर आपको चियार फोर्वर्ड और एक रिवर्स गाहां मिल जैगा और चुर लोग के मिलजाँग है हैसे लगा Loruit और दो रिवर्वर्स गहर के साथ अटेक्टर आपको मिल जाएगा पोजिशन और आप लिवर आप लोग देख सकते हो जैसे आप अपने इंप्लिमेंट को एड़ेस्ट करना चाहिए तो यहां से आप आसानी से कर सकते हैं और जो टेक्टर है उसके आप गहर तो आप देख सकते हैं साइड में दिया हुआ है बाकी पीट्यो का लिवर मिलेगा पूल बॉक्स मिल जाएगा जिट्यूल टैंक के बात करें तो इसके अंदर आपको साथ लिटर का जो है डिजल टैंक की स्टेक्टर के अंदर मिल जाएगा जिससे आप लंबे हमें तक काम कर सकते हैं तो कंपनी नहीं यह एक अच्छी चीज दी हुए है बाकी एक रिफ लेक्टर दिया हुए जैसे रात कुरोशनी के लिए पिच्छे आपको जो अंदर आसो से सोड़ा सुकेट जी की जो है लिफ्ट मिल जाएगे एक वोल दिया हुए जहां से आप अपने डंफर वगेरा यहां से आप कनेक्ट कर सकते हैं काफी जो एक टैक्टर की एवी लिफ्ट दी हुई है एक पिच्छे लाइट भी दी हुई है जैसे रात काम करते है तो उसके लिए और ओइल के लिए आपको दिखाई दे रहा होगा और जैसे लाइट के लिए लाइट भी जो है पूरी बड़ी लाइट दी हुई है कंपनी ने इसके अंदर तो काफी पिच्छे से जो है मजबूत जो कंपनी ने दिया हुए इस सा टैक्टर का और पिछल कि अंदर जो टैक्टर ने जो में जो फंक्शन दिए कंपणी ने बहुत ही अच्छे पंक्शन दिए हुए है साइड में जो है एक स्टार्ट अप मोटर दी हुई है हाइड्रोलिक का दिया हुआ है तो ये चीज़े अलग से दिवी पांफ रिंग का दो दिवरा हुआ